एक बार अपने कुछ भक्तों के साथ बाबा ने कई दिन ऋषिकेश और हरिद्वार में निवास किया और भक्तों को नित्य उनकी नूतन लीलाओं को देखने का सौभाग्य प्राप्त होता रहा। एक दिन उनके सारे शरीर में चेचक के से दाने दिखाई दिए पर उन्हें ऊपर नहीं था। श्री माँ यह न समझ पाए कि बाबा ने किसकी और कौन सी बीमारी अपने ऊपर ले ली। माँ ने उन दानों पर बोरोलिन का लेप कर दिया और वे दूसरे ही दिन विलीन हो गए। इसके बाद बाबा नैनीताल जिले में स्थित अपने भूमियाधार आश्रम में रहने लगे। कुछ ही दिन बाद इलाहाबाद से श्री सुधीर मुखर्जी ने आकर बाबा के दर्शन किए। उन्होंने सुनाया कि चेचक के निकल आने से उनके परिवार के किसी सदस्य की तबीयत गंभीर हो चली थी। घर में सभी चिंतातुर हो दादा को याद करने लगे और घर में सुरक्षित उनके चरणोदक का ही बीमार को पान कराते रहे। ये बाबा की महिमा थी कि बहुत जल्दी ही चेचक से निवृत्ति हो गई। इससे बाबा के बदन में प्रकट हुए दानों का रहस्य समझ में आया। सभी लोग सर्वत्र बाबा को याद कर अपने अपने गंभीर कष्टों से मुक्त होते रहे, पर कोई भी यह न जान सका कि करुणानिधान बाबा को उनके कष्टों की क्या कीमत चुकानी पड़ती थी। ये था उनका स्वभाव और उनकी कृपा का स्वरूप।